Hello students, welcome back to this channel. तो आज हम देखने वाले हैं two stories about flying का part 2। तो ये जो स्टोरी है हमारी वो स्टार्ट होती है नरेटर से, जो कि अपना पुराना एरोप्लेन फ्रांस से वापस इंग्लैंड लेके जा रहे थे। आसमान काफ़ी साफ था और यहाँ तक कि हमारा मून भी शाइन कर रहा था। And the narrator is thinking about his family and holiday, जो कि इंग्लैंड था। इंग्लैंड में सुबह के 1:30 मिनट हो रहे थे। 1:30 मिनट पे वो अपने प्लेन से नीचे देखते हैं पेरिस सिटी की तरफ, जिसके बाद वो पेरिस एयर ट्रैफिक कंट्रोल को फ़ोन करते हैं और वहाँ से ये इंस्ट्रक्शंस आते हैं कि उन्हें 12 डिग्री वेस्ट जाना है। अब वो उनकी बात को फॉलो करते हुए पेरिस सिटी से निकल जाते हैं। सिटी से कुछ किलोमीटर दूर जाने के बाद उन्हें क्लाउड्स दिखते हैं। एयर में फ्यूल कम होने के कारण वो स्ट्रॉम के अंदर नहीं जा सकते थे और बीच में से ही वो पेरिस वापस जाने के बारे में सोचते हैं और अपनी फैमिली से मिलने का एक्साइटमेंट उन्हें अपनी जर्नी में जारी रखता है। नरेटर थोड़े एडवेंचरस थे और स्ट्रॉम से निकलने का वो रिस्क लेते हैं, लेकिन उनके स्ट्रॉम के अंदर जाते ही स्क्रीन कंट्रोल काम करना बंद कर देते हैं और वो बहुत डर जाते हैं और पेरिस कंट्रोल को कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, बट वो ऐसा नहीं कर पाते और वो बहुत डर जाते हैं। थोड़ी देर बाद उन्हें एक black aeroplane दिखता है। black aeroplane दिखता है उन्हें जैसे ही उसके पायलट को देखकर नरेटर को थोड़ी राहत मिलती है। वो प्लेन थोड़ा स्ट्रेंज था क्योंकि उसमें कोई लाइट्स नहीं थी। प्लेन का पायलट उनकी तरफ देखता है और उन्हें फॉलो करने का सिग्नल देता है। नरेटर को लगता है कि वो पायलट उनकी मदद करना चाहता है, तो वो उसे फॉलो करने लगते हैं। आधे घंटे तक उड़ने के बाद नरेटर काफ़ी परेशान हो जाते हैं क्योंकि उनके पास सिर्फ 10 मिनट्स ही थे और फ्लाई करने का फ्यूल बचा था, यानी कि उनके पास सिर्फ 10 मिनट्स और फ्लाई करने का फ्यूल बचा था। लेकिन अचानक से वो बाहर आते हैं और सामने दो स्ट्रेट लाइंस दिखती है। वो अपनी रनअवे के सामने से वो चारों तरफ देखते हैं उस black aeroplane के लिए और वो उन्हें फिर कभी नहीं दिखता। वो अपने प्लेन को लैंड करते हैं और एक चैन की सांस लेते हैं। फाइनली चैन की सांस लेने के बाद वो अपना प्ला-, प्लेन को लैंड करते हैं। वो एयरपोर्ट कंट्रोल सेंटर में जाते हैं वापस से and then airport control centre में उनको एक वेमेन इंचार्ज दिखती है। वो उससे उस black aeroplane के बारे में पूछते हैं। वो क्योंकि वो उस पायलट को थैंक यू करना चाहते थे, इसीलिए वो उस वेमेन से उसके बारे में पूछते हैं। जो वेमेन होती है वो उनके ऊपर हंसने लगती है और कहती है कि उनके अलावा और कोई प्लेन उड़ा ही नहीं रहा था। नरेटर सोचते हैं कि ऐसा क्या हुआ, मतलब मेरी हेल्प किसने की, आखिर कौन था जिसने मेरी हेल्प की। तो इसी के साथ हमारी स्टोरी ख़त्म होती है। This is the end of the video. अगर वीडियो पसंद आई हो then please like, share and subscribe to this channel. Thank you so much for watching.